Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. So आज की इस video में हम myopia को समझने वाले हैं, ठीक है। तो myopia के बारे में हम फुल डिटेल्स समझने वाले हैं, फुल भी नहीं मतलब Class 10th के हिसाब से काफ़ी है इतना, ठीक है। तो आइए पहले इसको समझते हैं myopia होता क्या है, इसके बारे में ये सब अभी
रुको जरा, सबर करो।
अब myopia को समझेंगे कि ये हमको इस, इस फिगर समझ में आएगा, इस फिगर से, इस फिगर समझ में आएगा हमको ये कि ये हमारा आई है, आपको दिख रहा होगा ये हमारा आई है, थोड़ा सा इसको जूम कर दिया मैंने, ये हमारा आई है, ठीक है। तो ये इस आई जो, ये जो आई है हमारा, ये मायोपिक आई है, यानी कि इस आई को myopia हो चुका है, यानी कि ये इसको मायो, myopia eye defect है, ओके। तो इसको देखो, देखिए यहाँ पर जो नज़दीक वाली चीज़ है वो तो इसके, वो तो इसको बहुत आराम से दिख गई, यानी कि यहाँ पर लिखा हुआ stop, S T O P stop, ठीक है। तो इसको नॉर्मल सा एक विजन इसका दिख रहा है, पर अगर दूर में दिख रहे हो तो दूर में तो आपको मतलब कैमरा में उतना अच्छा साफ नहीं दिख रहा होगा, पर फिर भी थोड़ा देखोगे तो उतना वो क्लियर नहीं दिख रहा है, है ना, उतना मतलब साफ नहीं दिख रहा है। तो यही है myopia, यानी कि जो ऑब्जर्वर का आई है, यानी कि जो आई है हमारा, वो नज़दीक वाली चीज़ों को तो अच्छे से देख पाता है, पर दूर वाली चीज़ों को उतनी अच्छे से नहीं देख पाता है, ठीक है।
माँ, मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा माँ।
हमने इसका पहले बस एक समझ लिया इसको क्या होता है। अब इसके बारे में हम यहाँ पॉइंट लिखे हुए हैं, इसको हम समझेंगे। देखो पॉइंट बनाओ, बेसिकली तुम, तुमको बनाना है पॉइंट, क्योंकि पॉइंट से बहुत दिमाग बहुत अच्छे से बैठ जाता है, ठीक है। अब उतना बड़ा कुछ छापा हुआ है नहीं कुछ, ठीक है। मेनली सुनो, बहुत आराम से, बहुत सिंपल से समझना है, बहुत सिंपल से, बस कुछ पॉइंट्स है, पॉइंट समझ जाओ बस, ओके। तो आते हैं पहले पॉइंट पे। तो पहला पॉइंट बहुत सिंपल है, also known as near sightedness, यानी कि इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं नियर साइटेडनेस। यानी कि अब देखो इसको हम लोग समझे कैसे, इसको समझे कैसे, इसका क्या नाम है, इसका नाम है नियर साइटेडनेस, नियर साइटेड। अब देखो यहाँ पर देखिए वर्ड नियर यानी कि पास, साइट यानी कि देख सकते हैं, नेस यानी कि उस चीज़ को मतलब क्या, यहाँ पर लेस नहीं, यहाँ पर नेस है, एन ई डबल एस, ठीक है। यहाँ पर लेस नहीं है, एल ई डबल एस नहीं है, यहाँ पर एन ई डबल एस है। तो नियर साइटेड लेस नहीं है, यानी कि हम लोग नज़दीक की चीज़ों को देख नहीं सकते हैं, ऐसा नहीं है, हम लोग, हम लोग नज़दीक की चीज़ें ही देख सकते हैं, that is the near sightedness. बहुत सिंपल से आपको समझ में आ चुका होगा इसको, ठीक है। नाम, नाम याद करने का बहुत सिंपल सा चीज़ है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। दूसरा पॉइंट है, the image will be, will form, will be form in front of retina. Are मतलब रेटिना है, मतलब इमेज जो है ये रेटिना के पहले पड़ता है, ये रेटिना के पहले पड़ता है। अब इस पॉइंट को अभी आप उतने अच्छे से समझ नहीं सकते जब आप आगे पॉइंट नहीं समझेंगे, ठीक है। इस पॉइंट को मैं पेंडिंग में रखता हूँ, ठीक है, P E N D I N G, pending, इसको जो पेंडिंग में रखता हूँ। ओके, अब थर्ड पॉइंट में देखते हैं। Myopic eye can see few metres clearly, यानी कि जो मायोपिक आई है वो कुछ मीटर ही साफ देख सकता है। क्यों? क्यों? इसका रीजन क्या है? क्योंकि जहाँ जो हमारा फार पॉइंट होता है, देखो नॉर्मल आई का फार पॉइंट होता है इन्फिनिटी, ठीक है, और जो उसका नियर पॉइंट होता है वो होता है 25 सेंटीमीटर। तो मायोपिक आई का नियर पॉइंट तो 25 सेंटीमीटर है ही, मायोपिक आई का नियर नियर पॉइंट तो 25 सेंटीमीटर है ही, पर जो फार पॉइंट है ना वो कम हो जाता है, यानी कि फार पॉइंट यानी कि इन्फिनिटी तक हम क्लियर नहीं देख सकते हैं। ओके, तो ये कितना कम होता है, ये अब हो जाता है कुछ ही मीटर्स, कुछ मीटर्स ही हम लोग साफ देख सकते हैं, यानी कि उस हिसाब से मतलब जो पावर है वो इसमें ये है, मतलब पावर कितना लगा है उसके हिसाब से आपको फ्यू मीटर मतलब कितना मीटर आपको साफ दिखेगा कितना नहीं दिखेगा वो आपको पावर पे बेस्ड है। बट फा, फार पॉइंट जो हमारा वो कम हो जाता है, यानी कि वो इन्फिनिटी से कम होके कुछ मीटर्स हो जाता है। अब आते हैं इसके रीजन्स पे, ठीक है। रीजन से पहले मैं बता दूं कि ये सेकेंड पॉइंट सेकेंड पॉइंट हमारा पेंडिंग पे है, इसको हम थोड़ी देर बाद समझने वाले हैं। अब रीजन पे क्या समझेंगे इसका, इसका दो रीजन है बस, इसका सिर्फ दो रीजन है, सिर्फ दो रीजन। तो हम स्टार्ट करते हैं पहले, यस, पहले रीजन से कि इसका स्मॉल एफ, एफ आप लोगों ने चैप्टर टेन, यस आप लोगों ने चैप्टर टेन ने पढ़ा होगा कि एफ को हम लोग फोकल लेंथ कहते हैं। ये हुआ स्मॉल एफ तो ये होगा फोकल लेंथ, और अगर कैपिटल एफ है तो वो होगा फोकस, आई थिंक सही है, यस फोकस होगा, ठीक है। तो स्मॉल एफ यानी कि फोकल लेंथ, तो क्या होता है, फोकल लेंथ कम हो जाता है। किसका कम होता है, किसका कम होता है, ऑफ लेंस, लेंस का फोकल लेंथ कम हो जाता है। कैसे होता है समझेंगे इसको। देखिए मैं यहाँ पर एक लेंस लेता हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पर एक लेंस लिया हूँ, थोड़ा सा गौर थोड़ा सा गौर करिए। तो ये लेंस मोटा है, तो इसमें ये एक सर्कल का आर्क है, समझो ये एक सर्कल का आर्क है, तो ये हो गया इसका फोकल लेंथ। ओके, अब कोई पतला सा एक लेंस है जिसका सर्कल ऑफ कोर्स बड़ा होगा, बड़ा होगा तो उसका फोकल लेंथ बड़ा है, तो फोकल लेंथ कम हुआ, ठीक है। मैं इसको हटा देता हूँ, उसका कुछ तो देखो फोकल लेंथ कम हुआ, फोकल लेंथ कम हुआ मतलब क्या हो गया, देखो जब फोकल लेंथ कम हो गया तब इसका मतलब कि लेंस मोटा हो गया, लेंस मोटा हो गया तो फोकल लेंथ कम हो गया, फोकल लेंथ कम हो गया, लेंस मोटा हुआ तो फोकल लेंथ भी कम हो गया। अब लेंस मोटा हुआ तो ये मतलब क्या हो गया, ये कन्वर्ज ज़्यादा करेगा, कन्वर्ज ज़्यादा करेगा। तो ये हम आगे समझेंगे, इसको हम एक फिगर बना के इसको एक समझेंगे, मतलब एक पूरा फिगर बनाऊंगा मैं और उसमें आपको बहुत मज़ेदार से आपको समझ में आने वाला है। फिर आते हैं लार्ज आई बॉल। अब दूसरा रीजन है हमारा लार्ज आई बॉल। अब लार्ज आई बॉल होता क्यों है? देखो स्मॉल फोकल लेंथ क्यों होता है, क्योंकि लेंस मोटा होता है, यानी कि लेंस छोटा हो जाता है तो वो मोटा हो जाता है। तो लेंस मोटा क्यों होता है, लेंस मोटा क्यों होता है, कुछ रीजन है? यस, ये है सिलियरी मसल के कारण। तो सिलियरी मसल उतना अच्छा से काम नहीं करता है, दैट इज द रीजन, वो हम आगे समझ-, समझेंगे ही। तो लार्ज आई बॉल क्यों होता है, अब इसका कुछ रीजन है, कुछ रीजन है, यस रीजन तो है इसका। ये है बर्थ डिफेक्ट, यानी कि जेनेटिकल है, यानी कि नॉर्मल जो आपके पेरेंट्स है, हो सकता है कि उनको भी ये आई डिफेक्ट हो, ठीक है, यानी कि आपके दादा दादी पापा मम्मी को आई डिफेक्ट हो, ये वाला हो सकता है, हो तो आपको होगा ये डिफेक्ट। तो यानी कि अगर कुछ आई डिफेक्ट है, यानी कि कुछ बर्थ डिफेक्ट है आपके में, तब आपका आई बॉल लार्ज हो सकता है, आपका आई बॉल लार्ज हो सकता है। ये होता है myopia में, myopia में आई बॉल लार्ज हो जाता है। क्यों होता है हम आगे समझेंगे फिगर में, हम उसको फिगर में समझाएंगे आपको, ठीक है। तो myopia में आई बॉल लार्ज हो जाता है, पर hypermetropia में, hypermetropia में यानी कि hypermetropia क्या हो, यानी कि दूर की चीज़ें पूरा साफ दिख रहा है पर नज़दीक की चीज़ें उतने साफ नहीं दिख रही है। तो वो हम समझेंगे, वो हम hypermetropia में समझेंगे, पर आपको इतना तो बहुत मज़े से आ रहा होगा, बहुत समझ में, ठीक है। तो लार्ज आई बॉल क्यों होता है, क्योंकि ये जेनेटिक प्रॉब्लम है, हो गया, ये एक जेनेटिक प्रॉब्लम यानी कि ये एक बर्थ डिफेक्ट है, ठीक। आगे बढ़ते हैं। अब देखो, अब आपको myopia तो हो चुका है, ठीक, मान लो आपको हो चुका है, ठीक है, मुझे खुद हो चुका है, ठीक है, पर मान लो आपको भी myopia हो चुका है, ठीक है, तब जब myopia आपको हो चुका है तो आप अब क्या देख सकते हो, आप नज़दीक की चीज़ें साफ देख सकते हो। यानी कि मुझे अभी ये बोर्ड साफ दिख रहा है क्योंकि ये मेरे बहुत नज़दीक ही है तो मुझे साफ दिख रहा है, पर मैं खिड़की के बाहर अगर देख रहा हूँ तो मुझे साफ नहीं दिख रहा है। दैट इज़ myopia, यानी कि नज़दीक की चीज़ें साफ दिख रही हैं पर दूर की चीज़ें साफ नहीं दिख रही हैं।
ठीक है, अब देखो इसको ठीक कैसे करेंगे। आप लोगों ने देखा अभी ये मेरा चश्मा है, मैंने अपने myopia को ठीक किया किससे, यानी कि मैं दूर की चीज़ें मैं देख सकता हूँ, इससे मैं दूर की चीज़ें बहुत साफ देख सकता हूँ। तो ये कैसे हुआ? ये एक लेंस के वजह से हुआ, ये एक लेंस के वजह से हुआ। यानी कि इसमें अगर देखोगे तो इसमें ग्लास लगा हुआ है जो अभी रिफ्लेक्ट कर रहा है, जैसा कि आप लोग अभी देख सकते हैं ये ग्लास रिफ्लेक्ट कर रहा है, यानी कि इसमें एक लेंस लगा हुआ है, ये लेंस लगा हुआ है, इसमें इसमें लेंस लगा हुआ है कॉन्केव, इसमें concave lens लगा हुआ है। क्योंकि मुझे myopia है तो myopia में concave lens लगता है। अब क्यों लगता है, सबका रीजन मैं बताऊंगा, सबका रीजन। ये सब तो ये पॉइंट्स है, ये तो देखो ये तो सब पॉइंट्स है, पर कॉन्केव ही क्यों लगता है, कॉन्केव ही क्यों लगता है, that is the, मैं आपको आगे बताऊंगा। ठीक है, तो it can be corrected by concave lens of suitable power, यानी कि जो जिस टाइप का आपका पावर है उस तरह से आपका concave lens लगेगा। ठीक है, अब यहाँ पर देखो मैंने आपको कुछ समझाया है, कुछ क्या मैंने बहुत चीज़ समझा दिया myopia के बारे में, आपका समझो क्लियर ही हो गया। पर आपके ब्रेन को, दिल को तसल्ली देने के लिए मैं आपको एक फिगर में समझाऊंगा।
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.